उसके पाद तीजी एक ऐंडिगरी है, और वो है complimentary event यह complimentary का word आप पर बहुत दफ़ा सुना भूगा हर जगा आप मैं सको सुना है आप ge SUV के बार करो तो आपने complimentary angle सुना था complimentary angle कैसे निकाल देते हैं, अगर एक angle given है तो उसको ाप एक whole venue से minus करते थे एंगल के sense में आप उसको 90 consider करते थे कि अगर 30 given है तो 90 को 30 से minus करो 60 60 complimentary angle हो जाएगा set की language में अगर एक set A given है तो उसको compliment क्या था आप उसको whole से minus करते थे union से minus करते थे अगर आपको यादो A compliment क्या हो देता? union में से A को minus करते थो यह पहले 2 था आप ने 8 minus 2 किया 6 तो वह क्या कर रहे जाएगी complimentary combination इसी दरा complimentary event भी होते है complimentary event क्या होते है कि for example event A है कि आप एक सब्सक्राइब कर लो event है टू आना simple basic event elementary event consider करते हैं कि event है टू आना ठीक है तो इसको for example event A अब अगर आप ने इसका compliment यह मैं बात करो अगर आप डाय को रोल कर रहे हो अब मैं आप से बोलू कि इसका complimentary event निकालो तो इसका complimentary event यह होगा simple language में कि यह event perform ना हो अब यह event perform किन-किन आउटकम में नहीं हो रहा है आपके पास run आजाए आपके पास 3 आजाए आपके पास 4 आजाए 5 आजाए 6 आजाए इसमें से कुछ भी आजाए तो यह event इवेंट एक आउटकम में 2 तो इवेंट एक जो complimentary event होगा उसके अंदर वो outcomes होगे जो एक अंदर नहीं है एक अंदर क्या रहेंगे 1 3 4 5 6 simple language में एक event होता है यह चीज हो इसका complimentary होगा कि यह चीज ना हो for example event A है कि बारे शो इसका complimentary क्या होगा बारे श ना हो event A है event number आ का तो क्या हैंगे तो क्याने का मतलब है कि एक चीज अगर हो रही है इसका अब आप करोगे कि हमेशा ही होते हैं क्यों कि ना की बात आगी है जिसके इन्दर यह फलाना इलिमेंट गिए जो इसका कॉपलिमेंट्री होगा उसके अंदर हो एलिमेंट्स नहीं होंगेतों तो मुँश्ली मेंट्री नगे कर रहे हैं नहीं कि इसका पहली बात यह एक्शॉस्टिब ही होते हैं क्यूं कि इसमें दर आपने कबर कर लिया होता है क्योंकि कॉप्लिमेंटर का मतलब जो इसके अंदर नहीं है सारे उसके अंदर कवर हो जाते हैं तो अगर आप इनको क्लेक्टिवली देखो तो यह एक युनियल होगे तो आपके पूरा सेंपलिस पर साथ हैगा जैसे आपने सेट के अंदर देखा था एक सेट ए है और एक कॉ जाते थे और इसका युनियल लेते थे तो अगेन युनिवर्सल के बराबर आजाए करता था युनिवर्सल यहां पर क्या है सेंपल स्पेस बड़ा वाला सेट जो है तो हमेशा आप अब सब्सक्राइब क्योंकि कॉम्प्लिमेंटर में हर चीज़ कवर हो जाती है यह समझ चीज़ वो लाजमी mutually exclusive होंगे क्योंकि ना वाला केस आगए event A हो रहा है event B कि event A ना हो ना के अंदर जायट सी बात है कुछ चीज़ें कॉमन तो नहीं होंगी उनके अंदर मना वो तो एक साथ हो जाएंगे परफार्ण तो हमेशा complimentary event mutually exclusive होता है लेकिन यह एक साथ पढ़ाने क है वो जरूरी नहीं है कि वो complimentary हो क्यों for example मैंने आपको consider किया था example दी कि कि for example इसको consider कर रही है पहले बाला और यह दूसरा बाला पहले वाले event के अंदर outcome है 1-2 दूसरी के अंदर 4-5-6 यह mutually exclusive है लेकिन यह complimentary नहीं है क्यों complimentary होता था कि उस complimentary exhaustive होते हैं for example अगर event है 1-2 इसका complimentary complimentary क्या होगा 3-4-5-6 event A का मतलब 1-2 आजाए इसका complimentary होगा कि 1-2 ना है तो वो कैसे हो सकता है कि 3-4-5-6 कुछ भी आजाए ठीक है तो यह one-two का करा complimentary निकालो कर दिए आएगा 3-4-5-6 यह complimentary होगा तो आपने observe कि यह वहला event mutual है कि कुछ भी common नहीं इनके अंदर लेकिन यह complimentary नह आप यूनियल लोग सेंपल के परावर है जब की जरूरी नहीं कि जितने इस्ट्रीमेंट्री होगा यह जरूरी है कि जत्रेपाइटरी है वह mutually exclusive लाजमी होगे तो मैंने काफी comparison इन में कर दिए exhaustive इन तीनों के अंदर difference आपको आम तरुके Google पेतना मिलता नहीं है मैंने डेल जो का option भी है या दुबारा रिवाइंट करकी भी आप देख सकते हो अगर मैं पिल्कुल आइसा जाए तो यह पूरी कवर कर दिया आप लोग की अच्छा उसके बाद अब डिर्फेंट कंजी रहते हैं फिर एक और टाइप होती जिसको बोलते हो surtis का मतलब है कि वह में जिनकी प्राव विलिटी सेम वो जिनके अक्रेश चेंके रहें कुछ पूरते ऐसे निकलत हैकि जो आप यूबिलीट आप रहे हो प्रbavatam प्रविबिट कि पर जो में पर जी निकालती हो जो यह गुब आप कंसिडर कर रहे हो इसके अंदर कितने पर इंदर कितने कि इस फिवरिबल के एट है अगर तो कितने कैस कर रहे हैं तो पर जाट तो फासे तो प्रोबिविटी क्या रहे बन आ पॉंट और 0.5 probability इसी तरह आप इसकी probability निगालों इसकी probability भी 3 upon 6 आ लिए तो कहने का मतलब इन दोनों इवेंट के chances सेम हैं जैसे आप head और tail यह दोनों equally likely event event a head आना event b tail आना equally likely है event head का जो है इसके भी chances 50% है मतलब 1 upon 2 probability है और event b probability b 1 upon 2 मतलब 50% chances है तो अब chances 50% है आएगा जो भी फैंकने से पहले आपको पता है कि chances 50% है अब जो actual में आ रहे हो अलग बात है आप बेशक 100 reading भी ले लो table बना रहो बोलो आप उसमें बेशक्त देखो कि head जएड़ा दफ़ा आया है for example यह भी सवाल बच्चों को होता है कि sir हमने 100 दफ़ा reading perform किये उसमें head 60 दफ़ा है tail 40 दफ़ा है लेकिन अभी भी जब आप 101 दफ़ा perform करोगे chances अभी भी सेम होंगे 50-50 है यह जैक में रख पर ना chances सेम ही रहेंगे उनके actually में क्या perform हो रहा है वो अलग बात है लेकिन chances उनके सेम ही रहते हैं कि आपने 101 दफ़ा भी जब perform कर रहे हो तो chances सेम ही रहेंगे अगर आपको इसको मजीद clarify करने ना तो आप फिर जो रीडिंग्स हैं वह बहुत infinite करो आप 10,000 रीडिंग लो तब जाके आप observe करोगे के chances 50-50 हैं for example आप 10 रीडिंग लेते हो जैसे world cup में मुझे याद है world cup के अंदर पाकिसान में शुरू के तीन चार्ट और जी दिया था तो एक दो हरा था तो प्रॉबिलिटी तो सेम है इंगी लेकर head ज्यादा दफ़ा है तेल कम दफ़ा है तो आप ही कहोगे याद एक्चुल में तो अलग बात है एक्चुल में अलग नहीं है आप रेडिंग ज्यादा आप रेडिंग जब से पाकिसान की टीम बनी है तब से लेकर आज तक के टॉस काउंट करो तो जब इतनी ज्यादा रेडिंग लोगे ना तो आपको समझ जाओगे कि चांसिस ऑल्मूंस एक्वली होगे लेकर देख लेकर आप खुद परफॉर्म करो आपके पास सिक्का है तो आप दस हजार दफार परफॉर्म करो दस हजार दफार रीडिंग लाओ तब अबसर्ट करों के नहीं है चांसिस इनके टक्रेम सेम है और मोश्टी-50 हों के आप करके देख लेए आप तब कम रीडिंग लोगे फिर परफॉर्म करो तो घलत वाद है ना फिर में तो फर आप observe करो कि हाँ 50-50% chances है, तो सवाल का भी मैं आपको जबाते हैं, तो खैट, equally likely event ऐसे होते हैं, जिमके chances सेम होते हैं, कि यार, दोनों की probability सेम है, कि ए चीज़ हो, ठीक है, अच्छा, उसके बाद है, अच्छा, not, उन्होंने बोला कि not की exactly भी दो, मैंने रिखा बता, not, अगर मतब equally likely event अगर कोई ना हो, तो वो कौन-कौन है, for example, मैं आपको बोलू, कि 2 आना, event A क्या है, 2 आना, और event B हम कर लेंके, for example, odd number आना, दो event consider करते हैं, event A है कि जब आप dive हैको, तो आपके पास 2 आए, अब इसका A की favorable case है, कि 2 आए, 2 किसी और दरीकिस दो नहीं आ सकता, तो इस इसकी probability क्या है, 3 upon 6 मतलब 1 upon 2, इसकी probability अलागे है, इसकी probability अलागे है, तो that's why ये event जो है, equally likely event नहीं होगे, कि आप थोड़ा सोचो न, आप sense बनाती ये बात, इस event के perform होने के ज़्यदा chances है, क्योंकि outcome 1, 3, 5 है, जबके इस event के perform होने के chances कम है, तो जार से पता, chances से नहीं है, तो आप ये नहीं बोल सकते के equally likely events है, फिर है certain event, ये भी देख लगते है, certain event एक भी हो सकता है, equally likely event में आपको दो चाहिए, complimentary में दो चाहिए, exhaustive में minimum दो चाहिए, mutual में दो चाहिए, लेकिन certain event एक भी हो सकता है, for example, आप ये बोलो के, मैं event को define कर रहा हूँ, event है, कि जब आप मैं die को फैंको हूँ, तो less than 7 कोई number आए, event, for example, define करते हैं, कि less than 7 आए, event एक डी है, क्या है, कि जब आप die को फैंको, को मेरे पास less than 7 आए, ये event certain event है, certain event वो है कि last भी होगा हो, 100% chance है, बहुत जब आप die फैंको होगे, तो less than 7 ही आगा ना कुछ, कैसा possible die फैंक 10 आगया, ऐसा तो इसका मतलब ये वो event है, कि less than 7 आए, ये जो event है, ये certain event है, इसको sure event भी कहते है, sure, मतलब लाजमी होगा ये, 100%, probability 1 है, इसकी, percentage में बात करो, तो 100% probability है, कि ये event लाजमी करफा होगा, इसी तरीके से, आप बहुत के, आप एक event A define तरो, for example, event C define तरो, क्या आपने coin toss किया, आपके पास head आजाए, या tail आजाए, या tail आजाए, यही होगा भई, आप जब coin toss करते हो, तो या तो head आता है, tail आता है, event C क्या है, head आजाए, या tail आजाए, ठीक है, तो एक event C हमेशर perform होगा, जब भी आप coin toss को कि आप आपके पास या head आता है, या tail आता है, तो हर, दोनों situation में, event C तो perform होगा, event C तो perform होगा, जब head आजाए, tail आजाए, तो यही situation है आपके पास, इसका मतलब आप इस event को क्या बोलोगे, या certain event है, sure event है, यह होगा होगा, ठीक है, और इसका आगी attack, impossible होगा न, हाँ, certain event लिखा है, not attempt paper fail, ऐसा मैंने एक example बनाई जो थी, कि, अगर आप paper attempt नहीं कर रहे, तो पर यह certain है, कि आप fail होगे, बतलब आप 100% ने guarantee दे सकते हो, कि यह आप यह fail होगे, ऐसा possible ही नहीं कि event perform आप, fail होने का event last भी perform होगा, अगर आप paper नहीं दो गया, ठीक है, तो यह certain event आप इसको बो सकते हैं, इसके बाद जो category है, वो है impossible event, नाम आपको यह बता रहा है, कि impossible event का मतब यह है, कि ऐसा event जो होई नहीं सकता, for example, मैं आपको बोलूँ कि event है, कि आगर मैंने डाई ठेंकी, और मेरे पास कोई greater than 6th number आजाए, किया मैंने पास बोलिए, greater than 6th आजाए, for example, event D है, कि यह event है, कि डाई ठेंको, और आपके पास greater than 6th number आजाए, आपको बता है, डाई जब ठेंकोगे, तो greater than 6th number नहीं आसकता, 7, 8, 10, कुछ भी नहीं आसकता, तो यह ऐसा event है, जो आप बोल सकते हो, कि perform होई नहीं सकता, zero chances है, zero probability है, यह event होई नहीं सकता, कि आपके पास greater than 6th number आजा है, save छोड़ो, तो event कहें कि उपर जाए, यह event कभी perform हो सकता, save को अगर आप छोड़ोगे, तो वो नीचे ही जाएगा, उपर नहीं जाएगा, उसको भी आप क्या बोल सकते है, impossible event, जिसकी probability zero हो, कि event होई नहीं सकता, उसके बात है, identical events, identical है कि कौन नाभी दा, equivalent था यह equivalence था, क्या नाम था, इसका, equivalent हाँ, एक और उसका नाम है, equivalent event, यह वो event होते हैं, कि for example, अगर पहला event perform हो रहा है, तो आप बोस रखते हो कि दूसरा तो लास्मी perform होगा, या अगर दूसरा और तो पहला लास्मी होगा, एक example मुझे इसकी में लिए, for example, आप event A बोलो, कि आपके पास को even number आए, आपने specify नहीं कि आपने बस बोले कि even number आए बेरे पास, और event B बोलो, कि 246, इसके अंतरा आपे बता दिये कि आपके 246 outcome है, अगर आप इन दोनों event को देखो, तो आप identical ही बोलोगे, वैसे भी आप थोड़ा सुचो, तो यह identical ही है, even number आना है 246 आना, तो आप इन दोने event को identical बोलोगे, क्यों? अगर एक event perform हो रहे तो दूसरा लास्मी होगा, अगर दूसरा लास्मी होगा, if and only if की condition है, कि अगर पहला event perform हो रहे, if and only if की दूसरा हो, मतलब दोनों तरफ से बात चल लिए हैं, कि for example, आपने diet हैंका, आपके बस event number आगया, तो पहला event perform हो गया हो गया और पहला event perform हो गया, तो आपको पता दूसरा लास्मी की perform हो गया, क्योंकि तू जो है, वो एक event number हो भी प्रफ़ान हो गया여, यह इश़्ार तो अगर एक और हो रहा है तो दूसरा चाय कम और आखर यह वह है इसके इश्म ने ना पड़ाए इस बाड़े। अगर आपनों को याद हो मैंने counting principle के अंदर आपको बताया था guardian वाली example दे थी कि अगर एक event perform हो रहना तो दूसरे वैसर नहीं होना चाहिए इसकी और example मैं आपको दे सकता हूँ cards वाली example for example अगर आपके पास 52 cards है मैं आप से बोलता हूँ कि मैंने card 1 उठाया है पहला event क्या है कि जो मैंने card उठाया है वह रेड़ हो अब इसकी probability क्या है 26 red card जो है कितने होते 26 होते हैं divided by total 52 है तो probability क्या है बना पाउंट तो event a जो है वो क्या था event a था कि red card आये है ठीक है तो probability बना पाउंट पाउंट तो event a की probability कि आप 1 अपाउंट तो एक card उठा लिए अब मैं बोलतो है event b कि जब मैं दूसरा card उठाओं यहां पर चीज इंट्रस्टेट होती है यहां पर चीज होती है with replacement without replacement अगर जो मैंने पहला card उठाया है उसको मैंने दुबारा उचला पर रख दी है तो अब event b जो है वो dependent ही होगा और अगर जो मैंने दूसरा card उठाया वो red है ठीक है तो अब यह दूसरा event जो है यह depend कर रहा है पहले के उपर क्यों अगर पहला event ना होता तो इस दूसरी की probability वन अफॉन टू होती लेकिर पहला event हो गया है अब दूसरी की probability चेंज जाएगी क्यों एक रेट आपने उठाया और साइट पर रख दिया अब अगर इवेट ए परफॉर्म जब आपने किया और उस card को रख दिया 52 कार्ट के अंदर तो इवेट बीगी प्रॉबिलिटी वही आएगी वन अपॉन लेकिन अगर आपने उस card को replace नहीं किया आपने उस card को जो पहले event perform किया था उसको ठागे की साइट पर रख दिया अब event B जो है वो depend कर रहा है पहले के उपर क्या उसकी probability चेंज जाएगी तो इस case में आप क्या बोलोगे with replacement dependent नहीं बनते हैं independent होते हैं लेकिन अगर आप without replacement कर कर रहे हो उस card को ठाके side पे रख रहे हो तो अब जो probability नहीं हो चेंज जाती है मतलब डिपेंड कर रहा होता है event B depend कर रहे है एक के उपर इस case में तो यह example आप कह सकते हो के dependent event यह होते हैं तो simple language में independent event ऐसे events होते हैं कि जिसका असर जो है वो दूसरे event पे ना हो कि आपने पहला event perform किया जब आप दूसरा event perform करने लगो तो इंडिपेंड हो A से कि पहले event को आपने किसी तरीके से perform किया event B पे फर्क नी पड़ेगा लेकिन अगर event B पे फर्क पड़े event A आप इस तरीके से perform किया अगर उसका असर event B पे भी पढ़ड़ा है तो अब आप उसको क्या मोलोगे कि यार वो event जो है वो dependent है इसे मैं गाड़ी की example दी थी अभी मैं छोड़ी सी example आपको दे सकता हूं कि आप गाड़ी लेने जा रहे हो तो आपके पास दो option है automatic, manual तो option है अगर आप gear के साफ से बात कर दो आप color के साफ से बात कर दो तो आपके पांच option है red, black, green, yellow, white तो अभी दो event है, total cases कितने हैं, दो इसके हैं, पांच इसके, two multiply five, ten, ten तरीकों से आप pick कर सकते हो न, मतलब आप automatic लो उसके साफ red लो, आप automatic blue लो, automatic green, automatic yellow, automatic white, यह पांच cases बन गए, again, आप manual ले लो और पांच cases यहां पर बन जाएगे, तो total कितने तरीके से आप गाड़ी चूज़ कर सकते हो, दस तरीकों से चूज़ कर सकते हो, तो अभी यह पहला event, कि आप gear के साफ से गाड़ी को pick करो, और दूसरा event, कि आपने color क्या choose करना है, यह दोना एक दूसरे से independent है, आपने पहले आप यह perform करो, और फिर यह perform करो, इस आप उसमें black color नहीं ले सकते हैं, अब दूसरा event depend कर रहा है पहले के ओपर, कैसे, अगर पहला event में आपने automatic उठाई है, तो अब दूसरे event में आप black नहीं उठा सकते हैं, अगर आपने पहला event में manual उठाई है, तो आप दूसरे में black उठा सकते हैं, तो यह दूसरा event कर रहा कंडिशनल प्रॉबिलिटी होती है बुक पर आपको नहीं मिलेगी है और जो इंडिपेंट है उसकी प्रॉबिलिटी निकाला बड़ा इजी होता है आप कोई भी एक इवेंट फिक्स करो तो ये बच्चो इवेंट की सारी टाइस में आपको बता दी कुछ बेसिक टर्मिनोजी होती है प्रॉबिलिटी के अंदर आप काफी पढ़ते हो उस सब मैंने क्लियर कर दी है जितने सवाल हो सकते थे इस लेक्चर में इतना ही अलाँ आप